तो ध्यान दो बच्चों मैथ के आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे exercise 7.6 के बचे हुए question तो जो problem हम बताये थे 7.6 में बहुत ही अराम से और ध्यान से हम तुम लोग को पढ़ाये थे क्या तो integration by parts कैसे apply होता है किसे post function किसे second function मानते हैं यह सब बाते हम बहुत ही detail तुमें समझाये तो कुछ question तुमारे मन में doubt भी होंगे उन सब को लेते हुए हम जो question छोड़े थे हैं उन सब को बताते स्टार्ट कर रहे हैं तो question number seven question number seven में हम तुम लोग को बताये थे x into sin inverse x dx इस question को हमें integration by parts के माध्यम से solve करना है बच्चों इस question को जब हमें solve करना है तो इसमें भी दो चीज प्रोड़क्ट में है जब दो function प्रोड़क्ट में होते हैं तो एक को मान कर दूसरा पाने का कोशिस करते हैं जिसे substitution method कहा जाता है तो इसमें अगर x को मानों के तो differentiation 1 आएगा और side inverse x को मानों के तो 1 by root over 1 minus x square यानी substitution नहीं होगा transformation नहीं होगा by parts लगेगा by parts में टर्म हम तुम लोग को बताये थे i left i hate word में जो पहले आये तो in first geometry और अल्यबरा में in first geometry पहले आया तो इसे first function inverse को first function और इसको second function हम मानेंगे तो पहले formula लिक ले रहे हैं formula होता है मेरा u v dx u v dx minus d by dx of u v dx total का dx यह तुमारा integration का by parts का formula होता है अब मेरा यहां पे है क्याक x into sin inverse x एक को u मानना है और एक को भी मानना है i rate का दूसार जो यह हम लोग के लिए अपना चीज है i rate का दूसार inverse वाला u मानाएगा u के जगा sin inverse x और b के जगा x है minus d by dx sin inverse x x dx और total per dx देखो ध्यान से here u के जगा sin inverse x यूज हुआ है जबकि b के जगा x यूज हुआ है x sin inverse x dx है sin inverse x और x का हो गया x square by 2 यहा sin inverse x का differentiation 1 by root over 1 minus x square और यहा x का integration x square by 2 dx तो x square sin inverse x by 2 minus 1 by 2 बाहर नीचे देखो 1 minus x square है और उपर x square है तो अगर हम यहाँ x square लिखें यहाँ minus यहाँ लिख दे तो यहाँ plus करना पड़ेगा minus x square 1 add करके 1 minus कर दिये क्यूं ऐसा कर रहे हैं जब तुरंत समझ में आ जाएगा x square sin inverse x by 2 plus 1 by 2 1 minus x square root over 1 minus x square minus dx minus 1 by 2 dx by root over 1 minus x square तो यहाँ पर क्या पाए हम हम लोग पादिये x square sin inverse x by 2 उपर काटो के तो 1 by 2 root over 1 minus x square dx minus 1 by 2 dx by root over 1 minus x square इसका तो फर्मूला है integration में पढ़ाया है तुमको sin inverse x sin inverse x का differentiation 1 by root over 1 minus x square होता है तो 1 by root over 1 minus x square का integration sin inverse x होगा यहाँ पर x square sin inverse x by 2 plus 1 by 2 x root over 1 minus x square plus 1 square by 2 sin inverse x by 1 minus 1 by 2 sin inverse x plus c यह जो यहाँ पर यूज किये इसका फर्मूला लिखे हैं बच्चो तो क्या फर्मूला यूज किये हैं ध्यान दो यह 1 by 2 पहले से यहाँ पर है यह 1 by 2 इसका फर्मूला हम लिखे हैं देखो फर्मूला होता है root over a square minus x square बराबर x by 2 root over a square minus x square plus a square by 2 sin inverse x by a x के जगा 1, a के जगा 1 है यहाँ x by 2 लिखें 1 by 2 तो पहले से x by 2 लिखें root over a square minus x square plus a square by 2 sin inverse x by a और इसका फर्मूला तो sin inverse x होता है clear वच्चो फिर 1 by 2 यह जो है इसमें multiply हो जाएगा समझे है तो यह एक फर्मूला है और इस सब फर्मूला पर आगे वाला chapter तुम्हारा बनेगा इस फर्मूला को prove करके हम दिखाते हैं पहले इसको तुम note करो वह जो खर्मूला हम यूज किये है plus c इसे हम बताते हैं कैसे बनेगा हटाये बच्चो ध्यान कुर्व पूरा मेहनत से चीजों को समझो देखो ध्यान से तो कोई भी सवाल अगर मिलेगा कोई भी सवाल अगर मिलेगा root over a square minus x square dx x by 2 root over a square minus x square plus a square by 2 sin inverse x by a plus c यह फर्मूला होता है और इसे प्रूफ करने के लिए x बराबर बच्चो हम a sin खीटा मांग रहे हैं तो मानेंगे तो dx निकालना पड़ेगा sin theta का differentiation cos theta तो dx बराबर हो गया cos theta since मेरा सवाल है तो root over a square sin square theta और dx के जगाँ पर a cos theta d theta यहाँ पर a square को उमन लेंगे 1 minus sin square theta cos square theta होगा a cos theta और a cos theta यहां से आगे बढ़े तो आगे a square cos square theta d theta a square cos square theta को हम लिख सकते हैं 1 cos theta by 2 d theta यहां से आगे a square by 2 d theta a square by 2 cos theta d theta तो a square by 2 theta और a square by 2 sin 2 theta by 2 plus cos का इंडिरेशन sin 2 theta हो जाएगा theta के साथ 2 multiply है तो यहां 2 divided हो जाएगा a square by 2 theta a square by 2 2 sin theta cos theta by 2 plus 2 से टु कैंसिल a square by 2 theta a square by 2 sin theta cos theta को लिख सकते हो 1 minus sin square theta plus a square by 2 यहां sin theta पराबर x by a है तो theta के जगा sin inverse x by a हैगा plus a square by 2 sin theta x by a और यहां 1 minus x square by a square plus a square यहां a square हो जाएगा यहां a square हो जाएगा यहां यहां पे है और इस a square रूप से लिख लेगा तो a square इसको काट देगा तो इसको लिखेंगे x by 2 x root over a square minus a x square plus a square by 2 sin inverse x by a plus c तो अगर उपर में root के अंदर quadratic है तो यहां करूला बनेगा और इसका proof हम लोग निकाल कर दिखा दिये हैं इसको ध्यान से मेहनत से proof को करना पूरे question में सिर्फ यूज यह किये हैं हम लोग कि integrate इसको root से बाहर निकालने का परियास trigonometry लगा कर हम किये हैं हटाई से सभी चीजों को notes बनाती जाना है फियर बनाती जाना है जिससे हर एक चीज हर एक topic तुम सीख सको प्लस a square एकस बाई टू एकस एसकोर प्लस a square a square बाई टू प्लस log प्लस एकस एसकोर प्लस पहला दूसरा और तीसरा तीन फर्मुला है और इन ही तीन फर्मुला पर exercise 7.7 बनेगा उसके question को बानाने का जरोत नहीं पड़ेगा root के अंदर quadratic होगा उसे perfect square बदलना और इन ही तीनों में से कोई एक फर्मुला लग जाएगा तो घर पे खुद से 7.7 का attempt लोगे तुम लो अब 7.6 में हम 15 तक question को पूरा मानते हैं एक से 15 तक के सवाल को complete मान रहे हैं अब उसके आगे हम पढ़ा रहे हैं तब तक के लिए इसको घर पर तुम 7.7 attempt ले लेना 7.6 अब हम बनाने जा रहे हैं लास्ट वाले सवाल 7.6 के लास्ट वाले जो सवाल है उन्हें बनाने के लिए solve करने के लिए एक फर्मूला का यूज होता है फर्मूला क्या है ध्यान दो गया फर्मूला क्या है बच्चों पूरा ध्यान से सुझो गया फर्मूला है E-X E-Pix plus F-6 D-X E-X E-Pix plus C E-X E to the power X exponential function अंदर में दो function plus में है एक function E-Pix है और एक दूसरा उसका differentiation है एक function E-Pix होना चाहिए और एक F-6 होना चाहिए E-X E-Pix plus C यह पर्मूला है और यह बहुत ही important पर्मूला है जो इसको proof करने दिखाते हैं E-X F-X plus F-X DX E-X into F-X DX E-X into F-X DX यहां पर दो चीजों का product है integration के अंदर दो चीजों का product है बच्चों अगर तो U into B पे जाएगा I-Late में exponential सबसे last आता है इसलिए exponential हमेशा भी माने जाता है F-X side में E-X का integration minus D by D-X F-X का differentiation E-X का integration और total का integration E-X plus E-X F-X DX तो side में अपना E वाला है इसका बस formula लगाए है क्या यूज किये हैं तो U V-D-X minus D by D-X U U के जगा E-X है integration V-D-X V के जगा क्या है E-K power X E-X E-K power X हो गया है minus F-X हो गया है E-X का differentiation F-X F-X actually होता क्या है D by D-X of F-X होता है into E-X plus E-X F-X D-X अगर दोनों अलग अलग तर्म है काटेंगे ते constant उटेंगा E-X F-X plus integration हो गया कीगा बच्चो इसको याद रखना है proof को और formula को अब इसपे हम तुम्लों को सवाल कराके दिखा रहे है सवाल को ध्यान पुर्भक मेहनत से समझना है पूरे ध्यान से पूरे चैप्टर को समझोगे तो हर एक चीज बच्चो जान जाओगे हटाई से देखो पूरा मेहनत से इंटिग्रेशन पढ़ो और according to NCRT हम लोग का indefinite integration समाप्त हो गया है लेकिन हम तुम्लों को कुछ दिन वक्त दे रहे है टाइम दे रहे है कुछ अगले वीडियो जो अगले बुक से डालेंगे जिससे कि तुम लोग indefinite integration को और अलग बुक से NCRT example वेगरा से बढ़िया से बना लो फिर हम लोग आगे definite integration स्टार्ट करेंगे देखो बच्चो दिहान से बढ़िया से एकदम समझना है question number 16 हम रुप चल क्या रहे हैं तो 7.6 में integration है EX sin X plus cos X dx ठीक है राव तो यहाँ पर A fix के जगा पर sin X है और sin X का difference यह सम होता है cos X हम जानते हैं कि EX A fix plus F dash X dx बराबर EX A fix plus C होता है अराम से इंडिक्रेशं का फरणला होता है बच्चो तो क्या लिखेंगे EX A fix के जगा अगर sin X लिखेंगे तो F dash X cos X हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा EX sin X plus question number 19 देखो EX 1 by X minus 1 by X square X if A fix के जगा पर 1 by X मान होता है 1 by X का differentiation minus 1 by X square होता है मतलब EX A fix plus C होगा sin हम जानते हैं कि EX A fix plus F dash X DX EX into A fix plus C होगा तो EX F X के जगा पर 1 by X plus minus 1 by X square X तो EX F X के जगा क्या आ गया 1 by X plus clear होता है question number 18 देखो EX 1 plus sin X by 1 plus cose X अभी मेरा पास EX के अंदर में F X plus F dash X का pattern नहीं develop होगा है develop कराना है हमें तो कैसे develop होगा इसको ध्यान देए तो इसको दिखेंगे EX 1 plus sin X को 2 sin X by 2 into cos X by 2 sin theta बराबर 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 formula होता है क्योंकि sin 2 theta 2 sin theta into cos theta होता है और 1 plus cos X 2 cos square X by 2 होता है अब इतना जिन से integration पढ़ रहे हो और तो यह सब कर्मुला पता होना चाहिए EX अंदर में 2 cos square X by 2 2 sin X by 2 into cos X by 2 2 cos square X by 2 1 cos X by 2 से 1 cos X by 2 कड़ गया 2 से 2 कड़ गया EX 1 by 2 6 square X by 2 और यहां पर आगया 10 X by 2 तो 10 का differentiation 6 square होता है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं यदि F X के जगा पर 10 X by 2 माने है अगर F X के जगा पर 10 X by 2 माने है तो F dash X के जगा पर 10 का से 2 square X by 2 और X by 2 का 1 by 2 हम जानते हैं कि EX EF plus F dash X DX इसका integration EX into EF plus C होता है तो EX 10 X by 2 plus 1 by 2 C square X by 2 DX EX आज F X के जगा पर क्या आ गया तो 10 X by 2 प्लस लिख देंगे इसको तो EX के अंदर एक function plus उस function का differentiation अगर होगा तो फर्मुला इजली सेट हो जागा इसको बहुत ही ध्यान से और मेहनत से बच्चो समझना कि क्या क्या बाते हैं तुमनों को इसमें सिखाएं मेहनत करोगे लिख के प्रैक्टिस करोगे तो सीख जाओगे अटाएं इसे आगे सवाल बदना है अटाते हैं इसको बस एक बात जान लो कि नोट्स तयार रखना है नोट्स प्रिपेर रखो सबी चीजों को मेहनत करो जानों सीखो तो तुम आगे बढ़ जाओगे इसलिए किसी भी इस्तिती में महलत करते रहना है जितना जाजा महलत करोगे उत्रा जाजा अच्छा बनोंगे देखो अब हम आगे बढ़ते हैं तो मेरा सवाल है कुश्चन नमबर 17 कुश्चन नमबर 17 है मेरा ए एक्स एक्स बाई वन प्लस एक्स का होल स्क्वार तो एक्स के साथ मल्टिप्लाई में तो यहा है लेगन सेट नहीं है सेटिंग नहीं है इसका तो अगर हम एक्स वन प्लस एक्स माइनस वन कर दें तो नीचे वाले के रूप में उपर वाले को लिंदेंगे एक्स 1 plus X, 1 plus X टा whole square और यहां पर, minus 1 by 1, plus X टा whole square एक, cancel कर दो 1 by 1, plus X, plus minus 1 by 1, plus X टा whole square अगर ध्यान दो, e के पावर X के अंदर दो फंक्सन, plus में है यदि एक को एफिक सोचते हो तुम, तो दूसरा बच्चो एफड़े 6 है, यदि एक को एफिक सोचते हो, तो दूसरा तुम्हारा एफड़े 6 है, तो हम फर्मुला जानते हैं कि, एफिक सोचते हैं, यहाँ पर एफिक सोचते हैं, प्लस माइनस वन वन प्लस एकस का स्कॉर, तो e x 1 y 1 प्लस x प्लस इन देंगे हो जाएगा बाबू अब इसके आगे question number 20 है मेरा integration x minus 3 e के power x और x minus 1 का cube dx इसको हम integrate कर रहे हैं तो ध्यान पुर्भवा समझोगे e के power x x minus 1 minus 2 x minus 1 का cube dx ठीक है बाब तो e x x minus 1 और x minus 1 का cube minus 2 बटा में x minus 1 का एकक cancel हो गया 1 by x minus 1 का square minus 2 x minus 1 के power 3 फिर वही चीजे आगी थोड़ा दिमाग तेज रहेगा तो समझ पाओगे इसलिए बार बर बोलते हैं सब कोशन बनाया हुआ होना चाहिए प्रेक्टिस किया हुआ होना चाहिए तभी न सभी बातों को समझ पाओगे बच्चो तो एफिक्स के जगाओ पर 1 by x-1 का स्क्वार है तो एफिक्स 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 होता है x-1 के power minus 2 power side में power में कम तो minus 2 बटा x-1 का या एफिक्स का ब्योखार किया और या एफिक्स का ब्योखार करे रहा है हम जानते हैं कि e x एफिक्स पलस f-x dx e x एफिक्स पलस c होगा e x e x एफिक्स 1 by 1 x-1 का स्क्वार minus 2 x-1 का क्यूब dx e के power x 1 by x-1 का स्क्वार प्लस नोट करो इन दोनों सवाल को या दोनों सवाल को जादा अच्छा सवाल है और इसको प्रक्टिस करते रहना है जितना भी हो सके मेढत करते रहना है प्रैक्टिस करते रहना है अटायए बाबु इसको अटाते हैं इसको मेढत करके जितना हो सके महिनत करो महिनत में और सभी सवाल का प्रेक्टिस करो महिनत करोगे प्रेक्टिस करोगे सब कुछ अच्छा हो नहीं जाएगा ठीक है? अब आगे बढ़ रहें बाबू देखो मालो सवाल है question number 21 e के power 2x into sin x dx इसको हम आई मान लेते हैं अच्छा सवाल है इसमें ध्यान देना इसको बच्चो हम आई मान लेते हैं इसमें दो चीजे प्रोडक्ट में हैं sin x sin में e के power 2x dx minus d by dx of sin x e के power 2x dx e के power जो भी है e के power वही होता है इसके साथ 2 multiply है तो तो दिवाइट होंगा प्रोडक्ट प्रोडक्ट रूल लगेगा इंटिग्रेशन बाइपार्ट्स इहां दो बच्चो cos x side में e के power 2x dx minus d by dx cos x e के power 2x dx total per dx e के power 2x into sin x by 2 cos x e के power 2x by 2 cos x का minus sin x तो प्लस हो जाएगा sin x e के power 2x by 2 ठीक है बाब e के power 2x sin x का इंटिग्रेशन प्रोडक्ट e के power 2x into cos x minus 1 by 4 i ठीक 1 by 2, 1 by 2, 1 by 4 आगया और e के power 2x sin x dx का फिर से आई आगया तो जो इंटिग्रेशन लेके चले थे वहीं इंटिग्रेशन फिर आगया तो उससे हम उनों i बाद देगे ठीक है बाब तो i i उधर कर दो तो i plus i by 4 e के power 2x into sin x by 2 1 by 4 e के power e के power 2x cos x 5i by 4 आगया जो आए i बराबर निखल गया ठीक है बच्चो इस तरह से नी सवाल मेरा बनता है तो जितना जाजा मेहनत करोगे जितना जाजा प्रेक्टिस करोगे चीजों को बना पाओगे मेहनत से सीख पाओगे हटायवागो इसको देखो जितना जाजा मेहनत करना है करो जितना जाजा प्रेक्टिस करना है करो करो विडियो जी रिपीटेड मोड में देखो इंटिग्रेशन के हरे चीजों को सीखो समझो मैथ में में फिजिक्स में मैगनेट चैप्टर को कम्प्लीट करो मैथ में कल्कूलस के बाद जो की कल्कूलस खतम हो जाएगा सितंबर मन्थ तक अक्टूबर नॉवंबर में मेरा बाखी बच्चा हुआ सिक्षन कम्प्लीट हो जाएगा यानि नॉवंबर राष्टत में हम सभी सिलेबस को मैथ में किसी भी तरह से कम्प्लीट कर लेंगे और उसके बाद दिसंबर जन्वरी फर्वरी माज हमने कमपटिशन पे बोड पे ब कोश्चन नॉवर ट्वेंटी टू साइन इन वर्स टू एक्स बाई वन प्लस एक्स स्क्वार इस या एक्च्वाली टू टैन इन वर्स एक्स का फ्रमुला है जो नहीं जानता है एक्स के जगा टैन ठीटा रख देगा तो समझ जाएगा टू टैन ठीटा प्रमुलास टैन एस लगाना लगाना है टैन इन वर्स एक्साइड में टु दी एक्स मंस दी गाइड़ टैन इन वर्स एक्स तू डि एक्साइड जाुटल पे ट्यक्स 10 inverse x 2dx का 2x 1yx square उपर 2x dx लेट करेंगे t बराबर 1 plus x square तो dt बराबर आ जाएगा 2x dx तो 2x tan inverse x dt by t 2x tan inverse x log mode t plus c ता भैरू रख लेडा चल्दी से बच्चों बता दिने question number 23 x square e के power x cube e के power आदू खल्दू रहेगा तो उसको मानना ही पड़ता है रूल है बच्चों तो t बराबर हम x का cube मागनी है तो dt by dx मेरा 3x square आगिए तो dt by 3 हो गया x square dx मेरा सवाल है e के power x cube x square dx इतना का भैरू पता है e के power t 1 by 3 e के power t plus c 1 by 3 e के power x cube plus c हो गया रामस्ति अब मेरा सवाल है e के power x log x 1 by dx 1 by dx अपने से सम्झों क्या व्हाल क्निये एक पावर एक्स एक्स होता है एक्स का क्या लिदेंगे टैन इंबस एक्स प्लस स्टेप तुम धर्पे कर लेना इसका इसको अटाते हैं बर्चो आगे समझो अटाए इस है ध्यान दो बाव में कोश्चन है 7.7 पहला 4 मैनस X स्कॉर डी एक्स 2 का स्कॉर मैनस X स्कॉर डी एक्स फर्मूला यूँज करेंगे Sine Inverse X by A प्लस C जो आज फर्मूला हम लिखे थे उसी फर्मूला को यूज कर लिए है question number 3 है बच्चो question number 3 है root over x square plus 4x plus 6 dx तुम पहले इसको perfect square में बदलते हो और तब खीर इसको आगे बढ़ाते हो तो 7.7 complete बना लेना 7.6 complete बना लेना मिलते हैं अगले class में नए topic के साथ और indefinite integration को अभी हम complete मान रहे हैं खीर बच्चो